किसी लेवल पे आता है, समझ लो ये सरफेस है मार्केट का, तो उसमें नीचे 100 पॉइंट का डेप्थ बनाएगा। निफ्टी की लोनार डेप्थ कितने पॉइंट की है, 100 पॉइंट की। ये देखिए ये ghanshyam sir का प्रीमियम चैनल का है स्क्रीनशॉट। अब देखिए उन्होंने क्या कर दिया, आज के दिन बयालीस हजार चार सौ का कॉल लेने के लिए कहा। कौन से टाइमिंग पे, डेढ़ बजे। हेलो फ्रेंड्स, Trades Planning में आपका स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट में ghanshyam sir ने ये दोनों लोज कैसे फाइंड किए थे और इसके पीछे के जो भी कुछ फाइव पॉइंट के लॉजिक है वो आपके साथ मैं अभी शेयर करूंगा, ठीक है। ये देखिए ये चार जनवरी का डे है और ये पाँच जनवरी का डे है। यहाँ पे ghanshyam sir ने कहा था कि ये दो डे लो पे मैंने यहाँ पे कॉल का बाय किया था, ठीक है। और यहाँ पे आज उन्होंने टेलीग्राम में दिया कि यहाँ पे एक हैमर बनने दो, तो हम यहाँ पे उन्होंने कल क्या किया था यहाँ पे तिरालीस हजार का और आज क्या किया था बयालीस हजार चार सौ का यहाँ पे उन्होंने कॉल बाय किया था, ठीक है। तो इसके पीछे के जो भी कुछ पाँच फाइव पॉइंट है लॉजिक के कि मार्केट यहाँ तक रिवर्स आ रहा था लेकिन यहाँ से कैसे पलट गया, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे यहाँ तक आ रहा था लेकिन यहाँ से कैसे पलट गया, उसका लॉजिक हम देख लेते हैं कि यहाँ पे ghanshyam sir क्या चेक कर लेते हैं, ठीक है। इसको मैं फाइव मिनट पे कन्वर्ट कर लेता हूँ। ये देखिए कौन सा भी ट्रेडर होने दो, कौन सा भी ट्रेडर क्या करता है कि पहले कुछ उसके रूल्स होते हैं तो उसके रूल्स के हिसाब से वो काम करता है। तो देखिए उन्होंने क्या किया, फ्यूचर लेवल यानी फिबो का फ्यूचर लेवल कहाँ पे है वो फाइंड कर दिया उन्होंने। सेकंड बात है कि सपोर्ट कहाँ पे था पिछले चार्ट पे, वो भी उन्होंने फाइंड कर लिया। कैंडल का कुछ पैटर्न बन रहा है क्या उनकी लेवल पे, तो उन्होंने वो भी कैप्चर कर लिया। और मार्केट में फास्ट मूव का उन्होंने इंतजार किया था कि फास्ट मूव के बाद मार्केट रिवर्सल कर देता है। और फाइव पॉइंट है राउंड लेवल, जब मार्केट नीचे गिरता है तो राउंड लेवल के नीचे से हंड्रेड पॉइंट पे मार्केट को सपोर्ट मिलता है। जैसे कि वो बार बार कहते हैं कि तिरालीस हजार का लेवल रहने दो या पाँच सौ का लेवल रहने दो, तो उस लेवल के नीचे यानी हजार का लेवल होगा तो नौ सौ पे और पाँच सौ का लेवल होगा तो चार सौ पे सपोर्ट मिलता है। तो चलिए देखते हैं उसे विस्तार से उन्होंने कैसा फाइंड किया होगा। अब देखिए यहाँ पे मैं फिबो ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। इसका मीनिंग बता देता हूँ कि क्या रहता है फिबो का, फिर बाद में वहाँ पे आपको सेट करके दिखा दूंगा। ये देखिए ये दो सौ का लेवल है और ये नीचे नीचे का लेवल, ये रहता है हमारा ड्रॉ करने का एरिया। अब देखिए ये अल्टीमेट लेवल रहती है सपोर्ट, यहाँ पे गया मार्केट तो ये अल्टीमेट रेजिस्टेंस है, नीचे आ गया मार्केट तो ये अल्टीमेट सपोर्ट है, ठीक है। फिर भी मार्केट में यहाँ से एक रेजिस्टेंस मिलता है, कौन सी लेवल से, इकसठ परसेंट के, और यहाँ ब्रेक हो गया तो मार्केट यहाँ से एक मार्केट को सपोर्ट मिलता है, कौन सी लेवल पे, इकसठ परसेंट के। तो देखिए ये जो ड्राइंग का एरिया रहता है, यानी ऊपर से मार्केट नीचे आ गया तो हम यहाँ तक का ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद में हमें क्या करना होता है कि फर्स्ट टाइम यहाँ पे फाइंड करना होता है कि सपोर्ट यहाँ पे बन रहा है या यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। उस हिसाब से मार्केट में पिछले चार्ट पे हमें यहाँ पे कुछ सपोर्ट्स फाइंड करना होता है कि मार्केट ने कुछ पिछली बार यहाँ पे कुछ ऐसा सपोर्ट ड्रॉ किया है क्या, तो उस लेवल पे हमें अपना लेवल फाइंड करना होता है। फिर उसके बाद में क्या करना होता है कि कुछ उस लेवल पे हैमर टाइप कुछ ऐसा मार्केट बना रहा है क्या, या कुछ ऐसा कि बुलिश एंड गल्पिंग टाइप का कुछ पैटर्न बना रहा है क्या, कुछ भी पैटर्न बना दो, बनाने दो कैंडल स्टिक का, उसका हमें वेट करना होता है, ठीक है। तो देख लीजिए, अब हमें फिबो को ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूँ कि उन्होंने यहाँ पे क्या देखा होगा। अब देखिए, ये चार जनवरी का चार्ट है, ये मार्केट में सुबह का हाई लगा था और ये सुबह का मार्केट का लो था। तो उन्होंने क्या कर दिया कि यहाँ से यहाँ तक मार्केट में फिबो ड्रॉ कर दिया। अब देखिए, हम यहाँ पे फिबो ड्रॉ कर देते हैं। ये है फिबो, ये मार्केट का हाई है, ये मार्केट का लो है। मैंने जैसे कि आपको बताया था पहले कि ये यहाँ से यहाँ तक हम फिबो ड्रॉ कर दिए, ये देखिए ये सेट एरिया है, ठीक है। अब देखिए, इसके बाद मार्केट नीचे ब्रेक होने के बाद कहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, हमने कहा था कि 61% या 100%। उन्होंने यहाँ पे दो लाइंस ड्रॉ कर दी होंगे। हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ओके, इसका रंग कर देते हैं स्काई ब्लू। अब तो आ गया ये लेवल उनके लिए। अब देखना होगा कि इस लेवल पे मार्केट पीछे कुछ सपोर्ट दिखा रहा है क्या, यानी यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे सपोर्ट लेने का मार्केट ट्राई कर रहा है। तो यहाँ पे एक उन्होंने लाइन ड्रॉ करी होगी। फर्स्ट पॉइंट हो गया फिबो, सेकंड पॉइंट हो गया हमारा सपोर्ट लेवल, थर्ड पॉइंट है कैंडल का पैटर्न। ये देखिए यहाँ पे क्या है, बुलिश एंड गल्पिंग कैंडल पैटर्न है। यहाँ पे उनका ध्यान ही रहता है यहाँ पे कि कुछ यहाँ पे हैमर बना रहा है या बुलिश एंड गल्पिंग बना रहा है या मॉर्निंग स्टार बना रहा है, कुछ ऐसा पैटर्न उनको दिखना चाहिए कि उनकी लेवल पे, ठीक है, उस टाइप से वो यहाँ पे फाइंड कर देते हैं। अब देखिए फोर्थ पॉइंट क्या है। अब देखिए मार्केट में क्या हो रहा है कि किसी लेवल को मार्केट अगर ब्रेक कर देते हैं, यहाँ यहाँ पे कौन सा लेवल है, तिरालीस हजार का, तो उसके नीचे मार्केट जाना चाहिए और वो भी तेजी से जाना चाहिए। मार्केट में अगला सपोर्ट मिलने के लिए मार्केट बहुत ही तेजी से नीचे जाना चाहिए। इसको मैं बड़ा चार्ट करके दिखा देता हूँ कि मार्केट यहाँ से तेजी से गया है कि नहीं। मार्केट में देखिए रिवर्सल आने के लिए बड़ी तेजी से कैंडलें चाहिए। यहाँ पे तेजी से कैंडल है क्या? नहीं है, लेकिन ये बहुत तेजी से आई हुई कैंडल है। ये देखिए यहाँ पे एक अच्छी कैंडल बनाई है, ठीक है, उनके लेवल पे मार्केट ने सपोर्ट ले लिया है। अब देखिए और एक बात आपको बता देता हूँ कि मार्केट किसी लेवल पे जाता है, यानी तिरालीस हजार एक बिग लेवल है, ओके, एक बड़ी लेवल है तिरालीस हजार। यहाँ पे एक मैं ड्रॉ कर देता हूँ, यहाँ पे एक तिरालीस हजार एक बड़ी लेवल है, ओके, तो उसके नीचे मार्केट हंड्रेड पॉइंट से रिवर्स मार देता है।
इसका लॉजिक बताने के लिए मैं लोनार सरोवर कैसा बना था, लोनार लेक, उसका एक थोड़ा सा व्यू आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे लोनार सरोवर यानी लोनार लेक पे क्या हुआ था कि दूसरा ग्रह यहाँ पे आके प्रेस करके निकल जाता था, ठीक है। वैसा ही जितनी ऊपर से मार्केट आती है तो वहां पे गड्ढा बना देती है, यानी क्या हो गया यहाँ पे देखिए ऊपर से एक ग्रह आके यहाँ पे टक्कर मार के चला गया है, ठीक है। तो उसने एक टक्कर में क्या कर दिया, इतनी डेप्थ की यहाँ पे गड्ढा बना दिया, ठीक है। तो वैसा ही इससे मार्केट करता है कि किसी लेवल पे आता है, समझ लो ये सरफेस है मार्केट का, तो उसमें नीचे 100 पॉइंट का डेप्थ बनाएगा, Lonar depth. Okay, bank Nifty की लोनार डेप्थ कितने पॉइंट की है, 100 पॉइंट की। तो इसका भी मैं आपको एग्जांपल आज के चार्ट पे और कल के चार्ट पे भी दिखा दूंगा। उनका मैं क्या कर देता हूँ, आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। ये देखिए ये ghanshyam sir का प्रीमियम चैनल का है स्क्रीनशॉट। अब देखिए उन्होंने क्या कर दिया, आज के दिन 42,400 का कॉल लेने के लिए कहा, कौन से टाइमिंग पे, 1:30 बजे। अब देखते हैं हम चार्ट पे कि 1:30 बजे पे क्या हो रहा था। ये मार्केट का हाई है सुबह का और ये मार्केट का सुबह का यहाँ पे बेस है। ओके, तो यहाँ से यहाँ तक हम ड्रॉ कर देते हैं फिबो, यहाँ से यहाँ तक फिबो ड्रॉ कर दिए। दोनों लेवल्स पे लाइन ड्रॉ करनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे एक 61% का और अल्टीमेट सपोर्ट, हम दोनों पे भी लाइंस ड्रॉ करेंगे। हमने फिबो को हटा दिया, इसको लॉक कर देते हैं। अब देखिए इस पॉइंट से मार्केट नीचे आ रहा था, लेकिन मार्केट 38% के लेवल पे रुका। तो क्या होता है, ऐसे पॉइंट पे हमें पीछे चार्ट पे कहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है वो देखना होता है। अब देखिए वो हम निकाल लेते हैं। पीछे जाके देखा तो यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, सपोर्ट लेवल मिल रहा है। ये बंच का एक हमें सेंटर निकालना होता है। ओके, हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इस लेवल पे मार्केट रुकना चाहिए, लेकिन हमारी एक लेवल कंप्लीट हो गई, कौन सी, फिबो, इसको मीट कर गया। ये देखिए इस पे मार्केट सपोर्ट लेना चाहिए, लेकिन क्या है, क्राइटेरिया 5 है, 5 पॉइंट है, वो पांचों के पांचों मीट होने चाहिए। फर्स्ट पॉइंट क्या है, फिबो, फिबो हमने यहाँ से ड्रॉ कर दिया, ये लेवल आ गया, ओके, एक मीट हो गया। सेकंड क्या है, support level, okay, support level भी मीट हो गया। थर्ड पॉइंट क्या है, कैंडल स्टिक पैटर्न। तो आप देखिए यहाँ पे कुछ कैंडल स्टिक बन रहा है इस लेवल पे, नहीं, तो थर्ड पॉइंट मीट नहीं हुआ। फोर्थ पॉइंट क्या है हमारा, फास्ट मूव चाहिए उसके पहले, यानी इस लेवल के आने से पहले मार्केट में फास्ट मूव चाहिए। तो देखिए यहाँ पे फास्ट मूव था क्या पहले, नहीं था, तो मार्केट इसको ब्रेक करके निकल गया नीचे, यानी हमारा फोर्थ पॉइंट भी जब भी था उसको भी मीट नहीं किया उसने। अब देखिए फिफ्थ पॉइंट है, कौन सा फिफ्थ पॉइंट है, राउंड लेवल के नीचे रहना चाहिए।
ये देखिए, ये तो राउंड लेवल पे ही ड्रॉ हो रहा है, तो मार्केट में ये सपोर्ट देगा क्या? नहीं। मैंने अभी आपको लोनार का एग्जांपल दिया था कि सरफेस के नीचे मार्केट जाएगा तो 100 पॉइंट की डेप्थ बनाएगा। वो 100 पॉइंट का डेप्थ होता है यहाँ पे, यानी कौन से लेवल पे, बयालीस हज़ार चार सौ के लेवल पे। तो हमारा फिबो बयालीस हज़ार चार सौ पे एग्जैक्ट ड्रॉ नहीं हो रहा था। अल्टीमेट लेवल, अल्टीमेट लेवल कहाँ पे आ रहा था, बयालीस हज़ार तीन सौ पे। अब हमने फिबो ड्रॉ कर दिया इस लेवल के रिगार्डिंग। देखिए इसको अब समझ में दिए, इसको छोड़ दीजिए, अब इसको ध्यान में रखिए। अब क्या है, फर्स्ट लेवल देखिए, फर्स्ट पॉइंट मीट हो रहा है क्या यहाँ पे, फिबो ड्रॉ कर दिए, ओके। सेकंड पॉइंट क्या है, support level, okay, high line support, पीछे एक स्विंग सपोर्ट है। थर्ड पॉइंट क्या है, कैंडलस्टिक पैटर्न, यहाँ पे हैमर बन गया है, दोनों के दोनों हैमर बन चुके हैं, ओके। फोर्थ पॉइंट क्या है, फास्ट मूव आना चाहिए इस हैमर के पहले, इस हैमर के पहले यहाँ पे फास्ट मूव आना चाहिए। देखिए कल भी आया था ये फास्ट मूव, एक दो तीन, तीन कैंडल का फास्ट मूव आया था, कल भी देखते हैं हम, ओके। आ गए थे कि नहीं यहाँ पे, एक दो तीन आ गया था ना, सेम वैसे ही आज भी हुआ है। कौन से राउंड लेवल के नीचे, बयालीस हजार पाँच सौ के नीचे हमें लोनार डेप्थ चाहिए bank nifty में हंड्रेड पॉइंट का, तो ये भी मीट हो चुका है। इन फाइव पॉइंट से ghanshyam sir अपना डे का लो फाइंड कर देते हैं। फर्स्ट पॉइंट है फिबो का लेवल, सेकंड पॉइंट है सपोर्ट लेवल, थर्ड पॉइंट है कैंडलस्टिक पैटर्न, फोर्थ पॉइंट है fast movement in last three candles, और फिफ्थ और लास्ट पॉइंट है राउंड लेवल के नीचे हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट यानी लोनार डेप्थ। उस हिसाब से ghanshyam sir जैसे ही अपना डे लो फाइंड कर देते हैं वो वहाँ पे अपना प्रॉफिट बुकिंग कर देते हैं, और रिवर्सल का प्लान अगर मार्केट दिखा दे तो उस रिवर्सल में वो बढ़ देते हैं, ठीक है, और उसका रिवर्सल का बहुत ही अच्छे से यूज कर देते हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, हमारा डेली का जो भी एनालिसिस रहता है वो अलग वीडियो में बनाऊंगा, ये एक एक्स्ट्रा वीडियो है। तो फ्रेंड्स जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए बेल आइकॉन को हिट करिए। चलते हैं, थैंक यू.